सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल टॉक टू समूह और उसके बाद घंटी के निशान को क्लिक कीजिए ताकि आपको मिले सबसे पहले हमारे वीडियोस। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल टॉक टू समूह पर। दीपावली से एक दिन पहले होती है नरक चौदस या फिर रूप चौदस। कार्तिक कृष्ण पक्ष चतुर्दशी को नरक चतुर्दशी या रूप चौदस के रूप में मनाने की परंपरा है। कुछ जगहों पर इसे छोटी दीपावली के रूप में तथा अधिकांश स्थानों पर हनुमान जयंती के रूप में मनाते हैं। इस दिन कुबेर की पूजा की जाती है। स्थिति को रूप चौदस के रूप से मनाने की परंपरा है। प्रातःकाल सूर्योदय से पहले उठकर तुम्बी लौकी को सिर पर घुमाने के बाद स्नान करने से रूप और सौंदर्य बना रहता है तथा लोग नरकगामी होने से भी बच जाते हैं। यह भी मान्यता है कि भगवान ने इसी दिन वामन के रूप में अवतार लिया था। इस दिन दान करने से लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। इस दिन निशामुखी वेला में दीपदान भी करना चाहिए। इस दिन व्रत भी रखने की परंपरा है, जिसे रूप चतुर्दशी व्रत कहते हैं। रूप चतुर्दशी व्रत कार्तिक कृष्ण पक्ष चतुर्दशी को करने का विधान है। जैसा कि नाम से ही विदित है, यह रूप सौंदर्य को प्रदान करने वाला व्रत है। इस दिन प्रातःकाल सूर्योदय से पूर्व ही जागकर नित्य नैमित्तिक क्रियाकलापों को पूर्ण कर भक्त वत्सल विश्वरूप कृपा निधान अतुलित रूप सौंदर्य युक्त जगत नियंता मां देवकी के हृदयेश्वर वसुदेव के प्राणेश्वर करोड़ों वाम कामदेव की छवि को भी धूल दूसरित करने वाले करोड़ों करोड़ों सूर्य की आभा से भी आभावान भगवान श्री कृष्ण के चरणों से विनयान्वत हो विधिवत संकल्प आदि क्रियाओं से करता हुआ नवग्रहादि देवों का पूजन कर योग योगेश्वर रूप बल गुण तेज सौंदर्य निधान मंगलों का भी मंगल करने वाले राधा रानी के प्रियतम यशोदानंदन नंद के दुलारे भगवान गोविंद का षोडशोपचार पूजन करें। दिव्य लीलाओं का श्रवण स्मरण चिंतन मनन करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जप करें व इसी मंत्र से यज्ञ भी करें। अपने हृदय मन बुद्धि में दूसरों के प्रति शुद्ध विचार रखें, दूसरों की निंदा ना करें, तो निश्चय ही ब्रज के रसिया, रसिकों के रसिक, लीला बिहारी, रास बिहारी श्री हरि भगवान अच्युत निश्चय ही उसे अतुलनीय अद्भुत रूप माधुर्य प्रदान करते हैं। इसी संदर्भ में इस व्रत पर सुनने के लिए एक कथा है। अगर आप उस कथा को सुनना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जल्दी जल्दी लिखिए, आपको वो कथा मैं जरूर सुनाऊंगा। ये रूप चतुर्दशी के बारे में या नरक चतुर्दशी के बारे में आपको जानकारी कैसी लगी ये भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अच्छी लगी हो तो लाइक बटन को क्लिक कर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब के बाद घंटी के निशान को क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह की वीडियो समय पर मिलते रहें। तो आज के लिए बस इतना ही। आप सभी को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सुख समृद्धि और आप जो चाहते हैं वो सब आपको हासिल हो दीपावली के अवसर पर।